दोस्तों नमस्कार आप देख रेंगर केट इंडिया और डेली गरिकेट के एक और नए एपिशोड में आप सभी लोगों का स्वागत है अज तारीख हो चुकी है 15 जनुवरी 2022 और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आज दिन बरकी करकेट से जुड़ी सभी टोप कबरों के बारे में जहां पर एक तरफ करकेट का महासंगराम यानि टाटा IPL 2022 के रिगार्डिंग आप सभी IPL फैंस के लिए BCCI ओफीसियल्स की तरफ से दो तीन बड़ी बड़ी खुस खबरिया ब्रेकिंग न्यूज निकल करा रही है वही दूसरी तरफ भारत और साउथ अफरिका के बीच के लिगे टेस्ट शिरिज में भारतिय टीम की करारी हार के बाद वर्ल्ड टेस्ट चैंपियंशिप की पोइंट स्टेवल में भारतिय टीम को तगड़ा जटका लगा है और उसके अलावा भी यहां पर रिकेट से जुड़ी हुई काफी सारी बड़ी बड़ी खबरे निकल करा रही है और इस वीडियो में हम इन सभी खबरों को वन बाई वन पूरी तरह से अनलेसिस करने वाले हैं इसलिए आप इस वीडियो को अन्तक जरूर देखते रहे हैं इस वीडियो को लाइक और सेर जरूर कर दीजिए और वीडियो के नीचे से चैनल को सब्सक्राइपर के बैल आइकन जरूर दबा देना दोस्तो सबसे पहले में आप सभी लोगों को बताना है चाहँगो कि आप सभी लोग क्रिकेट से जुड़ा हर एक छोटा बड़ा अपडेट पूरे इंटरनेट पर सबसे पहले पाना चाहते हैं फटा आपड वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक से हमारे टेलीग्राम चैनल को जिरूर जोइन कर लीजिए तो चलिए बिना समय गुआए अब हम बात करते हैं दिन बर्गिर गेट से जुड़ी सभी टोप खबरों की तो पहली और सबसे बड़ी ख की तैयारे में जूटी है आईपेल 2022 में कुल दस्टी में पार्टिसिपेट करने वाली है लेकिन दोस्तों आईपेल 2022 के रिगार्डिंग आज की तारीख में 3-4 बड़े-बड़े अपडेट्स निकल करा रहे हैं चलिए बात कर लेते हैं उन सभी बड़े अपडेट्स की त एसीचुएशन आउट और कंट्रोल हो जाती है तो ऐसे में यहाँ पर बिशिश्याई ने अपना प्लान भी भी तैयार कर लिया है प्लान भी के तोर पर यहाँ पर आउटर कंट्रीज में बिशिश्याई आईपेल 2022 को होस्ट करने का विचार कर रही है लेकिन बिशिश्याई ने अधिकारिक तोर पर यह है कंट्रम कर देगी अब की बार यहाँ पर बिशिश्याई की चोईस UAE नहीं होने वाली है क्योंकि UAE में आईपेल को होस्ट करना बिशिश्याई को काफी ज़्यादा एक् बिशिश्याई IPL 2022 को होस्ट करने के लिए स्री लंका को चून सकतर वैशे में यहाँ पर स्री लंका करकेड बोट ने भी बिशिश्याई के पास IPL 2022 को होस्ट करने के लिए उफर वेजा है उसके बाद हम बात करते हैं अगले अपडेट की तो यह अफडेट निकल कर आ रहा है कि कहीना कई सभी रासिद खान के फैंस के लिए बहुती बड़ी ये खुश्कपरी निकल करा रही से यह भी तयागा कि वो मेगा उक्षन का हिसा नहीं होगी कि एवल स्पेस्टल पिक में वो एहमदाबाद की टीम में यहाँ पर सामिल हो जाएंगे उसके बाद हम बात कर 12 के मेगा उक्षनस में पाटिशिपेट करने वाले हैं उन सभी को BCCI की पास अपना रिजिस्टेशन कराना है लेकिन BCCI ने अब यहाँ पर डेट को एक वीर और एक्स्टेंड यहाँ पर कर दिया है जिसके चलते में अभी यहाँ पर सभी खिलाडी 23 जनुवरी तक अपना र 24-7 की वीडिरो सर्विस आपको यहाँ मिल जाती है आप इनसे वट्चैप पर कॉंटेक्ट करके सबी डीटेल्स ले सकते हैं और कमेंट बोक्स में आपको इनके टेलीग्राम चैनल का लिंक मिल जाएगा जहाँ पर आप सभी इनफोर्मेशन्स देख सकते हैं उसके बाद हम दोनी रविंदर जडेजा को कैप्टन से हैंड ओर कर देंगे जडेजा की कैप्टन सी के अंडर हमें यहाँ पर महेंदर सिंग धोनी खेलते वे दिखाया देंगे हाला कि से की तरफ से किसी भी टाइब की कोई भी कंफर्म नीज नहीं आई है के वाल सोर्सिज के हवाले से यह report निकल कर आ रही है उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की तो यह खबर निकल कर आ रही है कोलकाता नाइटाइडर्स की टीम को लेकर जिया कोलकाता नाइटाइडर्स की टीम ने कला धिकारिक तोर पर IPL 2022 के लिए अपने बोलिंग कोच की अनाउस्मेंट कर दी है जिया भारत अरून यहाँ पर IPL 2022 के लिए टीम कोलकाता नाइटाइडर्स के बोलिंग कोच का रूल अधा करने वाले है उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की तो यह खबर निकल कर आ रही है भारत और साउथ अफरिका की बीच होने वाली वन डे शीरीज को लेकर जिया टेस्ट शीरीज में दो एक से मिली करारी सी कस्त के बाद भार का बदला लेने के लिए भारत और साउथ अफरिका ODI format में आमने सामने होने वाले है तीन मैजों की बहुती सांदार वन डे सीरीज होने वाली है जिस वन डे सीरीज का आगाज 19 जनवरी 2022 होने वाला है पहला वन डे मैच 19 जनवरी को हमें पाल के मैदान पर देखने को मिलेगा भारतिय टीम भी अफरीका दोरे के लिए रवाना हो चुकी है भारतिय टीम के स्क्वेट्स में हमें काफी सारे बड़े बड़े चेंजिज देखने को मिले हैं जो मैंने आप सभी लोगों को पहले ही बता देता और वहीं शीरीज के लिए अफरीकन टीम के अनाउस्मेंट भी फाइनली हो चुकी है और भाई कहीं ना गए अब काफी सानदार और इतिहासी के शीरीज होने वाली है रोईशेर मैं शीरीज में इंजिरी के चलते पार्टिशिपेट नहीं कर पाएंगे केल डाउल हमें यहाँ पर भारतिय टीम की कपतानी करते होने जराने वाले है और जस्प्रीद भूमरा को इस शीरीज के लिए भारतिय टीम का वाइस कैप्टन बनाए गया लेकिन दोस्ता आपको कहा रखता है कून सी टीम जीतेगी इस वन डे शीरीज को भारत या फिर फ्रीक आप हमें कमेंट बुक्स में अपनी राय जरूर देना उसके बाद हम बात करते हैं अगली खबर की तो यह खबर निकल कर आ रही है चाल 2022 के सबसे बड़े टूनामेंट यानि टीट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 को लेकर जहापर कल हमें एक बहुती बड़ा अपडेट देखने को मिला है जहापर ICC ने ऐसा कंफर्म कर दिया है 21 जनुवरी 2022 को जो ICC की मीटिंग होने वाली है उस मीटिंग के जश्ट बाद यहाँ पर T20 वर्ल कप 2022 के पूरे के पूरे फिक्चर्स पूरे का पूरा पूरा स्यड्यूल अधिकारिक तोर पर जारी कर दे जाएगा और जैसे ही यहाँ पर स्यड्यूल की अनॉस्मेंट हो जाती है तो अपडेट आपको सबसे पहले अपने YouTube चैनल गर्केट इंडिया पर देखने को मिलेगा सब्सक्राइब के तो इंडिया थेंक्स पर वाइचिंग